Hello everyone, welcome to my channel CCEK with Pooja triple C free course series. तो आज की क्लास में हम लिब्रे ऑफिस राइटर प्रोग्राम के अंदर फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन को जानने वाले हैं। फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन होता क्या है और लिब्रे ऑफिस राइटर प्रोग्राम पर इसका इस्तेमाल हम किस तरीके से करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की class. LibreOffice Writer program पर आते हैं। लिब्रे ऑफिस राइटर प्रोग्राम पर फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन जो है ये आपको व्यू मेन्यू के अंदर फॉर्मेटिंग मार्क्स नाम से यहाँ पे आपको दिखाई देता है। अब फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन इस्तेमाल करने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन होता क्या है, क्योंकि अगर आप फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन को ये नहीं समझोगे कि फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन का काम है क्या, तो आप उस उस ऑप्शन को इस्तेमाल करेंगे, बस उस उसका काम जो है वो आपको क्लियरली समझ में नहीं आएगा। तो फॉर्मेटिंग मार्क्स क्या होता है पहले ये जान लेते हैं। फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है। फॉर्मेटिंग मार्क्स जो है पैराग्राफ में छिपे हुए line, tab space, tab space, enter को किसी सिंबल के रूप में दिखाता है। यानी कि अगर आप कोई टेक्स्ट या कोई पैराग्राफ या कोई डॉक्यूमेंट आप बना रहे हैं जिसमें आपको ये जानना है कि उस पैराग्राफ के अंदर आपने लाइन के बीच में स्पेस या टैब स्पेस या एंटर आपने कब कहाँ पर किया हुआ है, तो उसको जानने के लिए बेसिकली आप फॉर्मेटिंग मार्क्स नाम के ऑप्शन का इस्तेमाल करते हो। और अगर आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो आप उस ऑप्शन के अंदर जाकर भी कर सकते हो। प्लस इसकी शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस एफ टेन। हम इसका इस्तेमाल करके भी अपने प्रोग्राम पर फॉर्मेटिंग मार्क्स जो है ऑप्शन अप्लाई कर सकते हैं। अब ये हमने फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन के बारे में जाना, अब इसको प्रैक्टिकली भी समझ लेते हैं कि फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन हमारे जो डॉक्यूमेंट पर किस तरीके से काम करता है। जैसे यहाँ पर एक पैराग्राफ हम नोट कर लेते हैं। पैराग्राफ के अंदर जैसे आप ये देख सकते हो, मैंने ये पैराग्राफ एक यहाँ पर लाया हुआ है। इस प्रो इस पैराग्राफ के अंदर आप देख सकते हैं कई जगह पर हमने एंटर करके जो है लाइन को चेंज किया हुआ है। उसके अलावा यहाँ पर आपने आप देख सकते हो मैंने लिखे हुए वर्ड्स या लिखे हुए शब्दों के बीच में कुछ स्पेस दिया हुआ है। अब बेसिकली अगर हम यहाँ से फॉर्मेटिंग मार्क्स का इस्तेमाल करते हैं, जो मैंने आपको बताया, व्यू नाम के मेन्यू में आपको यहाँ पर फॉर्मेटिंग मार्क्स नाम से मिलता है। आप यहाँ पर फॉर्मेटिंग मार्क्स नाम पे जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी, आपको इस पैराग्राफ के अंदर यहाँ पर मेरे जितने भी लिखे हुए जो ये पैराग्राफ टाइप किया हुआ है, आपको दिख रहा होगा बीच बीच में यहाँ पर एक छोटा सा ब्लू कलर का पॉइंट आने लगा शब्दों के बीच में। और यहाँ पर आखिरी में जहाँ पर मैंने एंटर किया हुआ है, जिस जगह मेरा कर्सर अभी लास्ट में ब्लिंक कर रहा है, यहाँ पर आपको दिख रहा है एक साइन आ रहा है। तो जैसे कि ये हमें इस साइन के ज़रिए ये बता रहा है कि ये एंटर हमने कहाँ पे किया हुआ है, या इसके बाद देखिए अगर मैं आपको एंटर करके दिखाऊं तो ये साइन आपको उन जगह पर दिखाएगा जहाँ पर मैं एंटर करती जा रही हूँ। दूसरी चीज़, मैंने जितने शब्दों के बीच लिखने के बाद स्पेस दिया हुआ है वहाँ पर आपको ये एक बेसिकली फुल स्टॉप टाइप का एक ब्लू लाइन दिख रहा है। यहाँ पे ये बता रहा है कि हमने इस जगह पर जो है वो स्पेस दिया हुआ है। अगर मैं यहाँ पर कहीं भी कर्सर रखकर किसी भी टेक्स्ट के पैराग्राफ के बीच में अगर मैं टैप करूँ, मैंने टैब की बात भी बोली थी, मैं यहाँ से कीबोर्ड से टैब बटन प्रेस कर रही हूँ तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एक एरो बनता जा रहा है। तो बेसिकली फॉर्मेटिंग मार्क्स का यही काम होता है कि अगर आपने कोई पैराग्राफ वगैरह टाइप कर रखा है, उसके अंदर आपने टैब स्पेस या आपने नॉर्मल स्पेस या लाइन स्पेस या आपने जो है एंटर किया हुआ है, तो ये आपकी जो है उसमें ये स्पेशल ये सिंबल इस तरह के लगाकर आपको दिखाता है, ये फॉर्मेटिंग मार्क्स है। अब ये आप फॉर्मेटिंग मार्क्स व्यू मेन्यू से जाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर लिब्रे ऑफिस राइटर प्रोग्राम के अंदर आपको स्टैंडर्ड टूल बार दिख रही है, ये दिख रही है जिस पर मैं अपना माउस ये मूव करा रही हूँ। यहाँ पर आपको ये फॉर्मेटिंग मार्क्स का ऑप्शन यहाँ भी मिल रहा है। प्लस आप यहाँ पे कंट्रोल एफ टेन, मैं कीबोर्ड से कंट्रोल एफ टेन नाम की बटन को प्रेस करने जा रही हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने जैसे ही कंट्रोल एफ टेन प्रेस किया, आपको यहाँ से फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन जो है वो हटा हुआ दिख रहा है। अब मैं दोबारा अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एफ टेन प्रेस कर दूँगी तो दोबारा से फॉर्मेटिंग मार्क्स जो ऑप्शन है वो लग जाएगा। तो बेसिकली ये फॉर्मेटिंग मार्क्स का जो है वो काम होता है। तो फॉर्मेटिंग मार्क्स ऑप्शन का हमने काम जाना, क्योंकि ट्रिपल सी के या O level के एग्ज़ाम में कई बार फॉर्मेटिंग मार्क्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। कई बार आपको शॉर्टकट पूछ लिया जाएगा या आपको ये इस तरीके से चार ऑप्शंस दिए जाएंगे जिनमें पूछा जाएगा फॉर्मेटिंग मार्क्स का क्या काम होता है, या आपसे ये ट्रू फॉल्स में पूछ सकते हैं कि फॉर्मेटिंग मार्क्स का क्या काम होता है और आपको ट्रू और फॉल्स में वो चीज़ बतानी होती है। तो बेसिकली आपने आज की क्लास में फॉर्मेटिंग मार्क्स नाम के ऑप्शन को जाना, फॉर्मेटिंग मार्क्स क्या होता है, फॉर्मेटिंग मार्क्स का इस्तेमाल हम अपने डॉक्यूमेंट पर कब करते हैं। तो उम्मीद है कि आपको आज की क्लास समझ में आई होगी। अगर आप ट्रिपल सी या O level का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो ये जो सीरीज़ है हमारी ट्रिपल सी की वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो इसी तरीके से नेक्स्ट क्लास में हम कुछ और टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे।